Hello everyone and welcome to a fresh new video. तो इस वीडियो में हम लोग Myth Metaphor and Poetry जो कि लिखी गई थी David daiches के द्वारा, इसे कवर करने वाले हैं। और ये जो हमारा वीडियो है ये पोल पे बेस्ड है, जिसमें कि मैंने पूछा था कि आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए। तो आप लोगों ने अगर telegram group ज्वाइन नहीं किया है तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे आप लोग मुझे रिक्वेस्ट कर सकते हो कि अगला वीडियो मैं किस टॉपिक पे बनाऊँ, या फिर जब मैं पोल कंडक्ट करूँगा कि कौन सा टॉपिक पे वीडियो बनना चाहिए तो आप लोग उसमें भी जवाब दे सकते हो। जैसे कि myth metaphor and poetry around forty percent लोगों ने कहा था कि इस टॉपिक पर बनानी चाहिए, तो मैंने इस पर बनाई है। वापस आते हैं अपने टॉपिक पे। तो सबसे पहले David daiches के बारे में हम लोग जानते हैं। तो David daiches कौन थे? वो एक स्कॉटिश लिटरेरी हिस्टोरियन और एक literary critic थे, स्कॉलर और राइटर भी थे। इन्होंने एक्सटेंसिवली लिखा था इंग्लिश लिटरेचर, स्कॉटिश लिटरेचर और स्कॉटिश कल्चर के ऊपर। काफ़ी वर्क इन्होंने इस बारे में पब्लिश करी थी। अब इनके कुछ वर्क्स को अगर आप लोगों को मेंशन करना हो तो आप लोग मेंशन कर सकते हो। मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है हालांकि, बट ये इंपॉर्टेंट है तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है, यहाँ से आप लोग कवर कर सकते हो। तो इनके कुछ फेमस वर्क्स थे Milton, Milton, God and the poet, R L Stevenson, critical approach to literature and critical history of English literature. ये David daiches के कुछ फेमस वर्क्स थे। आप लोग इसमें से दो तीन को मेंशन कर सकते हो एंड अगर पांचों के पांचों याद हैं तो पांचों भी मेंशन कर सकते हो। अब हम लोग आते हैं अपने मेन कंटेंट पे। तो सबसे पहले Myth Metaphor Poetry में before starting the critical appreciation of the work myth metaphor and poetry, let us first understand the meaning of myth. सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि मिथ का मतलब क्या होता है। तो मिथ क्या है? A myth is a story from ancient times. ये एक स्टोरी है, कहानी है जो कि पुराने ज़माने से चली आ रही है। It tries to explain natural events. Natural events को एक्सप्लेन uh, करता है जो कि नेचुरली हुआ था, खुद ब खुद प्रकृति से हुआ था। For example black face of monkeys. जैसे कि ऐसा भी माना जाता है कि जब बंदरों ने लंका में आग लगाई थी एंड उसके बाद अपना फेस धोया तो वो काला हो गया। तो ऐसे ही जो बहुत पहले पहले से चली आ रही कुछ कहानियाँ हैं उसे बोलते हैं हम लोग myth. Myth also explains about the early history of the people. अब मिथ जो है ये पुराने पुराने ज़माने में लोग कैसे रहा करते थे उसका इतिहास भी बताता है। जैसे कि अकॉर्डिंग टू वन मिथ, एक मिथ के अनुसार, एक कहानी के अनुसार, Adam is said to be the first man and Eve is said to be the first woman. जी आप लोगों को जैसे पता है एडम एंड ईव आप लोगों ने नाम सुना ही होगा। तो एडम को माना जाता है कि इस दुनिया में पहला आदमी एडम था और ईव जो थी वो पहली औरत थी। लेकिन however scientifically we know that this is not true. हम लोगों को पता है कि साइंटिफिकली ये सही नहीं है। क्यों? क्योंकि जो डार्विन्स का थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन है वो अच्छे से साइंटिफिक वे में हम लोग को समझाता है कि कैसे एक ह्यूमन का ओरिजिन हुआ था, कैसे मानव जाति का इस पृथ्वी पे इवोल्यूशन हुआ था।
Therefore we can mark that, इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि science is different from myth. अब ये जो साइंस हमारा है ये कहानी से अलग है, क्योंकि साइंस तो हमें कुछ और ही बता रहा है, हम लोग को बता रहा है कि हम लोग का जन्म ऐसे हुआ था, पहले हम लोग सेल थे, उसके बाद फिर इवोल्यूशन हुआ, फिर डिफरेंट डिफरेंट सिविलाइजेशंस आई। लेकिन अगर हम लोग माने कहानियों की बात तो इसमें तो कहता है कि सीधा सीधी एक जो सबसे पहला मैन था वो एडम था एंड सबसे पहली जो औरत थी वो ईव थी। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, अब यहाँ पे है King Lear is not a myth. King Lear जो प्ले है वो मिथ नहीं है, though we may trace mythical patterns in it. हम लोग को ऐसा लगता है कि ये मिथ है, उसमें जो कहानी का प्लॉट है, लेकिन ये मिथ नहीं है। It is not myth even though the presence of mythical patterns in it may help to explain the profundity and universality of the tragedy which is the theme of the play. तो किंग लियर का जो थीम था पूरा का पूरा, उसे देखकर ऐसा तो लगता है कि ये कोई कहानी से ही लिया गया होगा, लेकिन ये एक मिथ नहीं है। पैराडाइज लॉस्ट जो है it is also not a myth, though it derives its plot from one of the greatest myth of all and includes many other elements from the myth. अभी इसमें यहाँ पे समझाने की कोशिश की जा रही है कि कैसे किंग लियर और पैराडाइज लॉस्ट एक मिथ नहीं है, हालांकि उनके प्लॉट को देख करके ऐसा लगता है कि एक मिथ है। आगे है the language of poetry uses myth. अब जो poetry का लैंग्वेज होता है उसमें काफ़ी यूज होता है इस मिथ का। अ बर्निंग एग्जाम्पल इज़, यहाँ पे एक एग्जाम्पल, अच्छा सा एग्जाम्पल दिया है जो कि द वेस्टलैंड है, जो कि टी एस इलियट के द्वारा लिखी गई थी। A horrible scene is described through myth. अब इसमें द वेस्टलैंड में अगर आप लोग पढ़ोगे तो एक उसमें एक सीन है जो कि डिस्क्राइब किया गया है इस लाइन से, ट्रीट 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 जुग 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 सो रूडली फोर्स्ड। तो ये जो पूरा का पूरा है ये किस एक बर्ड का साउंड यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है, क्योंकि क्या हो रहा था यहाँ पे, तो a Greek god is raping a woman. एक जो ग्रीक का गॉड है वो एक वुमेन का रेप कर रहा है और एक जो बर्ड है वो अलार्म्ड है कि ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, तो ये वार्निंग दे रही है एक तरह से। और फिर ये जो ग्रीक गॉड है ये क्या करते हैं, ये जो बर्ड है इसका टंग को चॉप्ड ऑफ मतलब काट देते हैं, तो वो ऐसे ऐसे आवाज़ निकाल रही है। तो it is clear from the above quotation, तो इससे ऊपर के कोटेशन से हमें साफ पता चलता है that the language of myth is different from that of daily life. तो इससे हम लोगों को पता चलता है कि जो कहानी का लैंग्वेज होता है वो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में यूज करते हैं उससे काफ़ी अलग है। नेक्स्ट अब हम लोग आते हैं myth is related to our emotions. Myth जो है हमारे इमोशन से जुड़ा होता है। Myth gives full meaning to our ideas. Myth जो है हमारे आइडियाज़ को एक मीनिंग देता है। Without myth the full meaning can't be communicated. सही बात है कि हम लोग जब भी कोई बात बताते हैं या समझाते हैं तो कहानी का या फिर पुराने ज़माने से चली आ रही कहानी का एक अच्छा रोल उसमें होता है, क्योंकि उसका यूज करके हम लोग समझा पाते हैं कि देखो for example the British rule in India is called the Ravan rule. अब देखिए ब्रिटिश रूल को रावण रूल कहा गया था महात्मा गांधी के द्वारा, तो इससे क्या हम लोग को पता चलता है कि जो ब्रिटिश का रूल था वो रावण रूल के जैसा एकदम अत्याचारी था। और साथ ही साथ एक और बात कि but once we associated the British rule with Ravan rule we are certain that the defeat of Ravan is compulsory. जैसे ही एक बार हम लोगों ने रावण रूल को ब्रिटिश रूल के साथ जोड़ दिया, एसोसिएट कर लिया, तो हम लोग को पता है we are certain the defeat of Ravan is compulsory. तो रावण का जो अंत था वो निश्चित था और हम लोग को पता भी चलता है कि हाँ उसका अंत हुआ था। वैसे ही हम लोग कह सकते हैं कि ब्रिटिश रूल का भी अंत होगा। नेक्स्ट, इन ए मेटाफर। अब आगे हम लोग मेटाफर के बारे में बोलते हैं। मेटाफर क्या है? तो a word or phrase literally denoting one kind of object or idea is used in place of another to suggest a likeness or analogy between them. तो किसी एक वर्ड या फिर फ्रेज को जब हम लोग किसी और आइडिया के साथ कंपेयर करते हैं या फिर रिलेशन बताते हैं या फिर लाइकनेस बताते हैं कि ही इज़ लाइक राम, तो ऐसे बोलते हैं मेटाफर। और हम लोग बोल सकते हैं a figure of speech in which two different things are compared without using like और एज। तो आप लोग को पता होगा कि जो सिमिली होता है उसमें लाइक और एज का यूज होता है। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे है सी इज़ एन एंजल, तो उसमें जो सी लड़की है उसका कंपैरिजन कर रहा जा रहा है एंजल के साथ, लेकिन यहाँ पे लाइक और एज का यूज नहीं हुआ है, इसीलिए विदाउट यूजिंग लाइक और एज तो ये मेटाफर हो जाएगा। हालांकि अगर यहाँ पे होता she is like an angel, वो एंजल के जैसी है, तो ये एक सिमली हो जाता है, क्योंकि सिमली और मेटाफर सेम होता है, बस उसमें फ़र्क होता है लाइक और एज का यूज होने और ना होने से। A poet uses metaphor to make a description more powerful. अब जो एक कवि होता है वो मेटाफर का यूज करता है एक अच्छा डिस्क्रिप्शन देने के लिए और उसे ज़्यादा पावरफुल बनाने के लिए। आगे है David Daiches does not describe much about metaphor in this essay. इस एसे में हालांकि David daiches ने ज़्यादा डिस्क्राइब नहीं किया है मेटाफर को, इसीलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इस एसे को कंक्लूड करते हैं। He shows only the relation between poetry and myth. वो ज़्यादा फोकस करते हैं poetry और MYTH के बीच में रिलेशन दिखाने में। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं and thank you so much for watching.